दोस्तो बिग बॉस के सीजिन 15 के लाइफ फीड में इस समय गर के अंदर सुबह से ही करन कुंदरा और विशाल का जो जगडा चल रहा था वो आखिरकार शोट आउट हो चुका है और दोनों ही कंटेस्टेंट ने एक बार फिर से अपने सारी लड़ाई और जगड़े को बुला कर एक दूसरे के साथ दोस्ती का हाथ बरा लिया है जो कि सीन देखने में वाकि काफी दिलचास्प है दरसल दोस्तों विशाल कोटियर ने बीटे दिन टास्क के दोरान समिता शेटी के साथ आई अप कर कर करन कundra को टास्क के दोरान दोका देने की प्लानिंग बना ली थी जो की करन को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी थी और इसी बात को लेकर करन कुंद्रा ने गर के सभी कंटरस्टेंट को एक जगर पर एकटा किया और इस मेटर को शॉट आउट करने के लिए कहा जिसके बाद दोस्तो करन ने विशाल को बातों ही बातों में कहा कि यार तुने जिस तरीके से समिता के साथ बात करके प्लानिंग करके मुझे से छुपके जो प्लान बनाया है वो चीज मुझे अच्छी नहीं लगी क्योंकि इतने दिनों तक तो हम एक ही गर के अंदर रह रहे थे जंगल में और एक दूसरे के हग के लिए लड़ते आ रहे थे लेकिन तुने तो अकेले ही गर के अंदर जाने की प्लानिंग बना ली और मुझे ही दोका देने की साजी सरस्ट ली जिसके बाद दोस्तों विशाल को कहीं न कहीं अपनी गलती का ऐसास हो गया और विशाल ने अपने कान पकड़ते हुए करन कुंदर से अपनी गलतीयों के लिए माफी मांग ली जिसके बाद करन ने भी बड़ा दिल दिखाते हुए विशाल को कहा कि चल कोई बात नहीं मेर भाई गल्तिया तो हम इंसानों से ही होती है इसके लवा करन ने कहा कि अगर तुम मुझे एक बार भी खेह देता कि सबसे पहले तुझे गर के अंदर जाना है ये सुदने के बाद में कहीं न कहीं कि विशाल को अपने सारी गलतियों का एसास हो गया और आखिरकार इनके बीच में चल रहे जगड़े का खात्मा भी हो चुका है कुल मिला गर दोस्तों कहा जाए तो अब एक बार फिर से गर के अंदर दोस्ती के लहर चाह चुकी है जो कि देखना वाकई काफे ज़्यादा रोमान चका है फिलाल दोस्तों आपको करन, कुंद्रा और विशाल के दोस्ती कैसे लगी कमेंट करके आप हमें जरूर बताइए वीडियो पतन दाए तो लाइक जरूर करें वो बिग वास से जोड़ी हर ख़बर को सबसे पहले जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हो